हेलो फ्रेंड्स, मैं स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे घाव को सुखाने वाली Medicine के बारे में, यानी वुंड को सुखाने वाली Medicine के बारे में। दोस्तों हम बात करेंगे Medicine के ब्रांड नेम के बारे में, और दोस्तों हम बात करेंगे कंपोजिशन के बारे में, और दोस्तों हम बात करेंगे डोज के बारे में। दोस्तों पूरी जानकारी के लिए हमारे वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपको संपूर्ण जानकारी मिल सके। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं Dalacin c Medicine के बारे में। दोस्तों जो नाम है Dalacin c, यह Tablet का ब्रांड नेम है। वहीं पे हम बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में, इसके कंटेंट के बारे में। दोस्तों Dalacin c Tablet में क्लिंडामाइसिन पाई जाती है, जो कि एक प्रकार की एंटीबायोटिक Medicine होती है। दोस्तों जिसका उपयोग घाव को सुखाने में करते हैं, मतलब इसका उपयोग वुंड को सुखाने में करते हैं। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करें इसके डोज के बारे में, इसके खुराक के बारे में, दोस्तों अगर आपको नॉर्मल इन्फेक्शन है, यानी आपको अगर कम इन्फेक्शन है, उस कंडीशन में आप 300 सौ एम जी बी डी, मतलब बी डी का मतलब होता है एक Tablet सुबह और एक Tablet शाम को, यानी दिन में दो बार आप इसे ले सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको ज़्यादा इन्फेक्शन है, अगर आपको सीवियर इन्फेक्शन है, उस कंडीशन में आप 300 सौ एम जी Tablet दिन में तीन बार, यानी टी डी एस आप इसे खाना खाने के बाद में आप इसे ले सकते हैं। और दोस्तों जो क्लिंडामाइसिन Tablet होती है आपको मार्केट में 300 सौ एम जी की और 600 एम जी की आपको देखने को मिल जाएगी। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट Medicine के बारे में, tablet septran. दोस्तों जो नाम है septran बहुत ही पॉपुलर ब्रांड नेम है। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। दोस्तों इस Tablet में co trimoxazole पाया जाता है, जो कि दोस्तों एक प्रकार की एंटीबायोटिक Medicine होती है, जिसका उपयोग घाव को सुखाने में करते हैं, यानी वुंड को सुखाने में इसका उपयोग करते हैं। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में, इसके खुराक के बारे में। दोस्तों अगर आपको नॉर्मल इन्फेक्शन है, अगर आपको कम इन्फेक्शन है, उस कंडीशन में इस Tablet का इस्तेमाल आप बीडी कर सकते हैं। दोस्तों बीडी का मतलब होता है दिन में दो बार, ठीक है। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं अगर आपको सीवियर इन्फेक्शन है, अगर आपको ज़्यादा इन्फेक्शन है, उस कंडीशन में इस Tablet का इस्तेमाल टीडीएस आप कर सकते हैं, मतलब दिन में तीन बार आप इसे खाना खाने के बाद आप इसे कर सकते हैं। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं nioclean gel के बारे में। दोस्तों जो नाम है न्यू क्लीन, ये क्या है, जेल का ब्रांड नेम है। इस नाम से आपको मार्केट में यह जेल आपको आसानी से मिल जाएगा। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में, इसके कंटेंट के बारे में। दोस्तों इस जेल में क्लिंडामाइसिन और निकोटिनामाइड पाया जाता है, दोस्तों जिसका उपयोग घाव को सुखाने में करते हैं। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में, इसके खुराक के बारे में। दोस्तों इसका उपयोग पिंपल और पस वाले घाव पर दिन में आप इसे तीन बार लगा सकते हैं।
वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट Medicine के बारे में, betadine cream. दोस्तों जो नाम है बीटाडीन, ये बहुत ही पॉपुलर ब्रांड नेम है। आपको मार्केट में बीटाडीन नाम से यह क्रीम आपको मिल जाएगी। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में, इसके कंटेंट के बारे में। दोस्तों betadine cream में povidone आयोडीन पाया जाता है दोस्तों, जिसको हम वुंड पर लगाते हैं यानी वुंड पर अप्लाई करते हैं दोस्तों, जिसको हम बीडी करते हैं। बीडी का मतलब होता है दिन में दो बार, सुबह और शाम, ठीक है। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट Medicine के बारे में, टैक्सिम ओ। दोस्तों जो नाम है टैक्सिम ओ, ये क्या है, Tablet का ब्रांड नेम है। आपको मार्केट में टैक्सिम ओ नाम से यह Tablet आपको देखने को मिल जाएगी। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में, इसके कंटेंट के बारे में। दोस्तों इसमें सेफेक्सिम पाया जाता है, जो कि एक प्रकार की एंटीबायोटिक Medicine होती है दोस्तों, जिसका उपयोग घाव को सुखाने में करते हैं, ठीक है। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में, इसके खुराक के बारे में। दोस्तों अगर आपको नॉर्मल इन्फेक्शन है, अगर आपको कम इन्फेक्शन है, उस कंडीशन में आप 200 mg की Tablet इसे बीडी, मतलब बीडी का मतलब होता है दिन में दो बार आप इसे ले सकते हैं, ठीक है। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं अगर आपको सीवियर इन्फेक्शन है, अगर आपको इन्फेक्शन ज़्यादा है, उस कंडीशन में आप 200 mg की tablet TDS, TDS का मतलब होता है दिन में तीन बार, सुबह दोपहर शाम को खाना खाने के बाद आप इसे ले सकते हैं। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट Medicine के बारे में, डॉक्सीसाइक्लिन। दोस्तों जो नाम है डॉक्सीसाइक्लिन, ये Medicine का ब्रांड नेम है। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में, इसके कंटेंट के बारे में। दोस्तों इसमें डॉक्सीसाइक्लिन पाया जाता है, ठीक है। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं दोस्तों डॉक्सीसाइक्लिन जो होती है एक प्रकार की एंटीबायोटिक Medicine होती है, जिसका उपयोग घाव को सुखाने में या वुंड को सुखाने में करते हैं। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करें इसके डोज के बारे में, इसके खुराक के बारे में, दोस्तों अगर आपको नॉर्मल इन्फेक्शन है, अगर आपको कम इन्फेक्शन हुआ है, ठीक है, उस कंडीशन में 100 mg की Tablet आप इसे बीडी कर सकते हैं। दोस्तों बीडी का मतलब होता है दिन में दो बार, ठीक है, आप दिन में दो बार इसे खा सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको सीवियर इन्फेक्शन है, अगर आपको इन्फेक्शन ज़्यादा है, उस कंडीशन में 100 mg की Tablet आप इसे टीडीएस, मतलब टीडीएस का मतलब होता है दिन में तीन बार आप इसे ले सकते हैं। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट Medicine के बारे में, एजी। दोस्तों जो नाम है एजी, ये क्या है, Tablet का ब्रांड नेम है। वहीं पे हम बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में, इसके कंटेंट के बारे में। दोस्तों इसमें एजिथ्रोमाइसिन पाया जाता है, जो कि दोस्तों एक प्रकार की एंटीबायोटिक Medicine होती है।
दोस्तों जिसका उपयोग घाव को सुखाने में करते हैं या वुंड को सुखाने में इसका उपयोग करते हैं। वहीं पे दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में, इसके खुराक के बारे में। दोस्तों इसका जो डोज होता है 500 सौ M G O D, O D का मतलब होता है दिन में एक बार। दोस्तों इसका जो डोज होता है 500 सौ एम जी ओ डी आप इसे ले सकते हैं, मतलब दिन में आप एक बार इसे ले सकते हैं, वो भी खाना खाने के बाद में, ठीक है। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट Medicine के बारे में, क्लेवाम। दोस्तों जो नाम है क्लेवाम, ये Medicine का ब्रांड नेम है। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में, इसके कंटेंट के बारे में। दोस्तों क्लेवाम में एमॉक्सिसिलिन और पोटेशियम क्लैवुलनेट पाया जाता है, जो कि दोस्तों एक प्रकार की एंटीबायोटिक Medicine होती है, ठीक है। दोस्तों जिसका उपयोग घाव को सुखाने में करते हैं या वुंड को सुखाने में इसका उपयोग करते हैं। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में, इसके खुराक के बारे में। दोस्तों वही बात, अगर आपको नॉर्मल इन्फेक्शन है, अगर आपको इन्फेक्शन कम है, उस कंडीशन में आप 625 एम जी की कैप्सूल या Tablet आप ओडी ले सकते हैं, मतलब दिन में आप इसे एक बार ले सकते हैं। वहीं पे दोस्तों हम बात कर लेते हैं, अगर आपको इन्फेक्शन ज़्यादा है, अगर आपको संक्रमण ज़्यादा हुआ है, उस कंडीशन में आप 625 एम जी की Tablet आप इसे बी डी, बी डी का मतलब होता है दिन में दो बार आप इसे खाना खाने के बाद में आप इसे ले सकते हैं। दोस्तों ये रहा आज का छोटा सा वीडियो घाव को सुखाने वाली Medicine के बारे में। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा, हमारे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर करें। नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं। Thank you so much.